Hello students, आज आपन बगना रहेत अतीशे फेमस अशी पोएम The Inch Cape Rock, written by Robert Saudey अतीशे प्रसीद असनारी लिटरी फिगर Robert Saudey यानी ली-ली-ली ही पोएम परिक्षेचा दुष्टी ने अतीशे महतवाच असनारी The Inch Cape Rock The Inch Cape Rock, it is a ballad It is a story of 14th century Attempt by the Abate of Abarbarthak तर ही एक एक्चूल मदे जाले ली घटना है चौदा वैशत का मदे इंच Cape Rock अनी है एक बैलेड है बैलेड मनजे बैलेड चार था असा होतो जो से एखादे स्तूती पर गाईले लगी कि वाँ एखादे ची स्तूती करने साटी ली-ली कवीता तराशा प्रकर्ची ही कवीता आहे Abate of Abarbarthak फो इंस्टाल अर वार्निंग बैल अन दे इंच Cape Rock इंच Cape Rock जो समुद्रा मदे आसना रहा नटोरियस नटोरियस मनजे तराश देना रहा कि वाँ खतरना कासा खडग जा मुझे जास्त जहाजन चे अक्सिदेंट होता असा असना रहा इंच Cape Rock साटी वोज इंस्पार्ड बाई लीजेंटरी स्टोरी फो पायर्ट वो रिमूव दे बैल अन दे इंच Cape Rock तर रोबर्ट साटी जो आहे तो या एक एक अच्छल मदे जहा लेले लिजेंटरी और इंस्पार होन तेनी ली ली कविता है और पोएम गिवस असा असेज या पोई ते मदो ना अपने लेकी मैसेज मिलतो तो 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 रोग विद अनदर हाव और अन पनिशमेंट तो इंच के प्रॉक फिगो लाइन बाइन अपन लाइन बाइन का विता पाऊ हुए द इंच के प्रॉक नो स्टर इन दे एर नो स्टर इन दे सी स्टर स्टर तुमी एक अख़ए टीवी मदे जहराद पन पहले असेल स्टर स्क्वीज अगरे तो हलसाल किवा हलोने नो स्टर इन दे एर नो स्टर इन दे सी हावे मदे कुटे हलसाल नहीं किवा समुद्रा मदे ही कुटे हलसाल नहीं समुद्रा सब आए शानता आए वारा नहीं वादर नहीं द शीप वस तिल अच शी कूड भी शीप अतीशे तीजाज अतीशे शान्ता है जहीं तो तील्दा आस्याल करills हिए मोशन को Запाई साहल से ल्ब सकते गवाइं रिंगें कि कुल्द पंट ऒंट जया है वहलनी वालोग्त मासली साधी है इस वसे सपरेशवर लग्त ऑप्क्न स्टेड न्वाबर मताईं है तीची जी कीला है, तो K-E-E-L, कील चार थे तो जो जाजा चा प्रिष्ट भागास तो, खाल चा लाकडी प्रिष्ट भाग जवा है, तो जाला कीला सा मतला था, तो हर कील मों स्टेडी इन दो ओशिन, विदाउट एदर साइन और साउंड ओप देर शोक, कुठला ही साइन, कीमा कुठला ही आवाज, कुठला ही दोका, कीमा कुठले ही जोरा चावा रासा नहीं है, दो वेवड फ्लोर ओहर दो इन्च के रोक, अनि तया मुणे तया जा लाटा है, तया एकदम आती शे हडुवार पने इन्च के रोक चा वरून वाता है, जासा लाटा वर जाता है, अनि खाली है, दो इन्च के रोक चा वरून वाता है, दो इन्च के रोक चा वरून वाता है, अनि तया नाव आहे, अनि तया नाव आहे, अबेर बर्तक, ओ होली मैन, अ प्यूवर सोल, अतीशे चांगलया मनाचा असनारा मानूस, जाने, इन्च के रोक वर्ती, एक बेल बसवली, बगा लाकडी ओन कानी तया चोर लटको लेली, बेल मोटी ची तुमला दी सतसे, if you have a tax book, okay, he had placed that bell on the inch cape rock, he and on a boy, B-U-O-Y, boy, boy चा अर्थ होतो ही थे, एक अधा फ्लोटिंग अब्जेक्ट, लाकडाचा आधर ग्यून, एनारा जाना रहना, धोक्याचा इशारा देना साथी लाव लेला, तो floating object that anchored in the sea to mark dangerous place, एक अधा डेंजर प्लेस दाखोना साथी marking के लेला लाकडी ओनका, जा बगाती थे, जा चावरती बेल लाव लेला है, त्याला boy असम हट लेला है, in the storm it floated and sung, जा चावरती तो तरंगत रहील, and over the waves it's warning rung, and over the waves it's warning rung, and over the waves it's warning rung, and when the rock was hit by the surge well, and when the rock was hit by the surge well, surge well here, the sudden and great rise in the level of the sea, जहा समुद्रा मदे अत्युशे भरती इल, जोरा चा लाटा है, तिल असा surge well, and when the rock was hit, पूरुन पने, तो जो इंच केप रोका है, तो जाकला जाहिल, समुद्रा चा लाटान मदे तो डुबून जाहिल, and तेहों आ मोट मोट्या लाटा है, तिल, जोरा चा लाटा है, तिल, the mariners heard the warning bell, mariners heard the warning bell, and they knew the previous rock, and the mariners अहे, जह खलाशी अहे, ताना bell सा आवाजे इल, and they knew the previous rock, and they knew the previous rock, previous, previous, चा मेनिंग होतो dangerous, बगा लक्षन है, परिक्षय मदे similar word वीचालेताद प्रिलियस और प्रिलियस है वा अनदर similar word dangerous, so the rock the blessed the abat birth blessed, blessed, blessed blessed हा old English सब वड़ाए, जला आपन modern English मदे blessed असो मनतो, एक हाद आला अशिरवाद देने सम्झा जर एक हाद देने तुम्हाला मदद के लिए, के वा तुम्हाला अशिरवाद देताद के वा तुम्हाला चांगला मनतत as like that, जहुआ the number of mariners save their life from that previous rock, save their life from that inch cape rock and blessed the abat birth करंटीजी warning बेल है, ते abat birth नी बस होले लिया है, अनि ते आमोई सर्वजन ते abat birth तुम्हाला काय देताद, अशिरवाद देताद so this poem is divided into two parts today we will see only the one part and second part we will see in another video okay, so I hope that you understood if I speak in Marathi, Hindi or English also but now I am using only the Marathi and English language the sun in heaven was shining gay the sun in heaven was shining gay all things were joyful on that day the sea birds screamed as they wheeled around and there was joyance in their sound the sun in heaven was shining gay all things were joyful on that day the sea birds screamed as they wheeled around and there was a joyance in their sound the sun is shining brightly, very brightly and all things were joyful on that day the sea birds, the sea birds are also screaming they are making a sound, they wheeled around and there was a joyance in their sound the sun is shining the sun is shining the sun is shining the sun is shining the boy of the inch cape bell was seen inch cape bell was seen the boy is seen the boy's art the sun is shining the sun is shining the sun is shining he said what this song is shining the sun is shining the sun is shining here is the blue moon the mother who is shining the sun is shining the Buddha the which shows you were shining the powerful information the Ziemi बसो लिली बेल, घिरिव्यागा राशा, सुन्द राशा समुद्रा मदे, सर्ल राल दरोवर, now the abbot of abbot बर्तोग, we call that hero of this poem, and the sir, राल दरोवर, it is known as a villain, आपन त्याला villain मनुशक्तो करन तो एक sea pirate है, sea pirate मंजे, समुद्रा मदे, लुटारू, समुद्रा मदे, चोरी करना रा, कि वाल जला, समुद्र का, लुटे राशा, पन एका, त्या, कार्टून मदे, बगरे पनाएकतो, so, राल दरोवर, वाक, his deck, and fix his eye on the darker speck, and he had fixed his eye on the darker speck, and he feel the cheering power of spring, he made him whistle, he made him sing, his heart was mirthful to excess, but the rover mirth was wickedness, and what will happen, we will see in the next lecture.